सो, भाइयों, वीडियो शुरू करने से पहले आप सबसे बस एक रिक्वेस्ट है कि मेरी वॉइस आप लोगों को कैसी लग रही है ये मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताएं, क्योंकि मेरी ऑडियंस बिल्कुल मेरी फैमिली जैसी है। तो मेरे लिए जानना ज़रूरी है कि मेरी ऑडियंस मेरी वॉइस के बारे में क्या सोचती है। तो प्लीज़ मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताएं कि आपको मेरी वॉइस कैसी लगती है। हेलो गाइस, तो कैसे हैं आप लोग? सो भाइयों, मेरे पास आप सबके लिए बहुत सारी एनिमेटेड न्यूज़ है, तो वीडियो को आखिर तक देखना। और अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को एक लाइक कर दो। और मैं देखता हूँ कि मेरी वीडियोस में पाँच सौ से भी ज़्यादा लोग देखते हैं मेरी वीडियोस को, तो मैं उन सब भाइयों से बस एक रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ कि इस चैनल को सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि मैं बहुत ज़्यादा ट्राई करता हूँ, मैं अपना बेस्ट देता हूँ कि किसी तरह अपनी ऑडियंस के सामने अच्छा परफॉर्म कर सकूँ। तो भाइयों, मेरी आप सबसे बस एक रिक्वेस्ट है कि अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो। सो विदाउट वेस्टिंग टाइम चलो अपनी वीडियो को शुरू करते हैं। सो गाइस, हमारी पहली न्यूज़ आ रही है मार्वल एच क्यू के टी आर पी के रिलेटेड। तो काफ़ी टाइम से मार्वल एच क्यू की जो टीवी रेटिंग्स है वो बहुत ही ज़्यादा लो आ रही थी, तो इसी वजह से Marvel H Q top ten में भी नहीं आ पा रही थी। लेकिन मार्वल एच क्यू पर जब से Pokemon सीजन थर्टी को शुरू किया गया है तब से मार्वल एच क्यू टी आर पी बहुत ज़्यादा बढ़ी है। तो पहले मार्वल एच क्यू टी आर पी में टॉप टेन की लिस्ट में भी नहीं आ पाते थे, लेकिन अभी finally Marvel H Q T R P के रेटिंग में टॉप टेन में लिस्ट में आ चुकी है। I know कि अभी टी आर पी उतनी ज़्यादा नहीं बढ़ी है जितनी बढ़नी चाहिए, लेकिन पिछले टाइम से तो ज़्यादा ही बढ़ी है। मतलब Pokemon सीजन थर्टी की वजह से मार्वल एच क्यू की टी आर पी इतनी ज़्यादा बढ़ी है कि अब वो टॉप टेन की लिस्ट में आ चुकी है। कुछ सोचो भाइयों कि मतलब एक हफ्ते जब मार्वल एच क्यू ने प्रॉपरली Pokemon को दिखाया तो मार्वल एच क्यू की टी आर पी इतनी ज़्यादा बढ़ी। मतलब अगर मार्वल एच क्यू पूरी तरह से मतलब अच्छी तरह से प्रॉपरली Pokemon हमें दिखाए तो मार्वल एच क्यू की टी आर पी और भी ज़्यादा बढ़ सकती है। तो आगे देखते हैं कि मार्वल एच क्यू के पास Pokemon को लेकर क्या बड़े प्लान्स है। सो गाइस, अभी बात करते हैं पायरेसी के बारे में। और अगर आपको पायरेसी के बारे में नहीं पता तो पायरेसी का मतलब होता है ऐसी वेबसाइट जो टीवी में एपिसोड्स आने से पहले ही अपनी वेबसाइट में उन एपिसोड्स को डब करके, मतलब डब नहीं, उनके डब को चुरा के अपने वेबसाइट्स में डाल देते। तो इन जैसे वेबसाइट की वजह से हमें टीवी पर Pokemon और ऐसे ही कई सारे एनिमे के शोज़ देखने को नहीं मिलते। तो फाइनली डिज्नी इंडिया ने इन सारे पायरेसी वेबसाइट्स के ऊपर अपना एक्शन लिया और ऐसे ही कई सारे पायरेसी करने वाले वेबसाइट्स को पूरी तरह से ब्लॉक कर दिया। लेकिन अब भी और भी ऐसे कई सारे वेबसाइट्स होंगे जो पायरेसी करते होंगे। तो देखते हैं आगे डिज्नी इंडिया इनके खिलाफ क्या एक्शन लेते हैं। तो अभी बात करते हैं ब्लैक एंड वाइट सीरीज़ के बारे में। तो काफ़ी सारे Pokemon फैंस सीजन फोर्टी के लिए वेट कर रहे हैं। तो शायद हो सकता है कि पंद्रह अगस्त या फिर उसके कुछ दिन बाद हमें ब्लैक एंड वाइट सीरीज़ या सीज़न फोर्टी के कुछ प्रोमो टाइप के कुछ देखने को मिल जाए। वेल कंफर्म अभी कुछ भी कहना मुश्किल है। वेल कंफर्म नहीं है कि सीज़न फोर्टी हमें इसी अगस्त को देखने को मिल जाए। ये बस एक स्पेकुलेशन है कि अगस्त के महीने में हमें सीज़न फोर्टी देखने को मिल सकता है। और अगर बात करें कि ब्लैक एंड वाइट सीरीज़ हमें किस चैनल पर देखने को मिल सकता है, तो अभी क्योंकि सीज़न थर्टी की वजह से मार्वल एच क्यू की टी आर पी जो है वो बड़ी है, तो शायद मार्वल एच क्यू वाले Pokemon को कंटिन्यू करना चाहिए और शायद इसी वजह से हमें Pokemon season forty Marvel H Q पर देखने को मिल सकता है। वेल कंफर्म अभी कहना मुश्किल है, लेकिन अगर मार्वल एच क्यू वाले अभी सीज़न फोर्टी को स्टार्ट करना नहीं स्टार्ट नहीं करते तो शायद सीज़न बारह के जो एपिसोड्स हमें देखने को नहीं मिले वो शायद हमें फिर से देखने को मिल जाए, मतलब सीज़न ट्वेल्व का फिर से एक रिपीट टेलीकास्ट मार्वल एच क्यू पर। सो देखते हैं कि Pokemon को लेकर मार्वल एच क्यू के पास क्या बड़े प्लान्स है। सो भाइयों अभी बात करते हैं इस हफ्ते की टीवी रेटिंग्स के बारे में। तो वेल फिर से Hungama टॉप टू की लिस्ट में आ चुके हैं। वेल अभी तो Hungama टॉप टू में है, लेकिन अभी Pokemon की जो सीजन्स है वो अभी Hungama पर दिखाना बंद हो गए हैं और अभी Hungama पर सीज़न वन चल रहा है। सो ये देखना इंटरेस्टिंग होगा कि Pokemon के बिना Hungama फिर से क्या टॉप टू में आ पाती है कि नहीं। तो देखते हैं कि आगे क्या होता है Hungama पर। सो गाइस होप करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को एक लाइक कर दो और चैनल पर नए हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लो और मुझे इंस्टाग्राम में भी फॉलो कर लेना, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। सो, जब तक न्यू वीडियो आती है तब तक के लिए सी you again.